Raipur पहुंचे कांग्रेस अनुसूचित जाति विभाग के राष्ट्रीय अध्यक्ष Rajesh Lilothia ने केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। Raipur में उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार देश के नौजवानों की जिंदगी झुलसाने का प्रयास कर रही है, देश मुश्किल परिस्थितियों में है। उन्होंने कहा कि साजिश के तहत केंद्र सरकार आरक्षण को धीरे धीरे खत्म करने का काम कर रही है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल मंत्री शिव डहरिया ने प्रदेश में अनुसूचित जाति को 13% आरक्षण की मांग की, साथ ही अनुसूचित जाति का अलग से विभाग बनाने की भी मांग की है। तो वहीं उन्होंने बजट का 12% खर्च अनुसूचित जाति के विकास पर करने की मांग की। इसी के साथ ही पदोन्नति में आरक्षण की भी मांग की गई है। मंत्री शिव डहरिया ने कहा कि सीएम भूपेश बघेल ने इसका आश्वासन दिया है।
भारतीय जनता पार्टी जो केंद्र के अंदर है वो संविधान के एक एक पन्ने को फाड़ने का काम कर रही है, क्योंकि हर उस पन्ने के अंदर समाज के हर वर्ग, इस देश के हर वर्ग के लोगों के अधिकार लिखे हुए हैं। तो बड़ा गंभीर विषय है और कांग्रेस पार्टी इस बात के लिए हमेशा से लड़ाई लड़ती रही है कि कांग्रेस पार्टी को संविधान को बचाने के लिए लड़ाई लड़नी है। जिस तरीके से आज निजीकरण किया जा रहा है, बैंकों का निजीकरण किया जा रहा है, ये सारी जो हम लोगों ने PSUs बनाए थे, एक एक करके भारतीय जनता पार्टी के नेता उनको कम दामों के अंदर अपने उन जो बिजनेस हाउसेज हैं और उनके मित्र हैं उन लोगों को बेचने का काम कर रही है। तो आने वाला जो भविष्य है हमारी जनरेशन्स का, वो पूरी तरीके से अंधकार में है।
गया था कि 13% आरक्षण दिया जाए, लेकिन वो कोर्ट से स्टे हो गया था। तो कोर्ट से स्टे वेकेट कराने के लिए हम लोग प्रयास कर रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि इसको हम जल्दी वेकेट कराएंगे और अगर नहीं होता तो हम अलग से विधानसभा में बिल पारित करके उनको अनुसूचित जाति के जो 13% सेंसस के आधार पे आरक्षण मिलना चाहिए वो मिलेगा। दूसरा, हमारा अनुसूचित जाति का विभाग अभी पिछड़ा वर्ग विभाग, अल्पसंख्यक विभाग और आदिवासी विभाग के साथ संयुक्त रूप से मंत्रालय में शामिल है। तो समाज के लोगों की मांग थी कि अनुसूचित जाति विभाग को अन्य विभागों से अलग पृथक विभाग बना दिया जाए ताकि अनुसूचित जाति के लोगों की जो बातें हैं वो विभाग उसको देख सके। तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने उनके उस संबंध में भी कहा है कि उसमें जल्दी निर्णय लेंगे। अन्य राज्यों में जिस तरह की व्यवस्था है, अनुसूचित जाति के विभाग अलग होता है, उसी तरह यहाँ भी करने की व्यवस्था की जाएगी।